नमस्कार साथियों, मैं doctor Ravikant, child specialist. आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो न्यूबॉर्न बेबीज़ के साथ नॉर्मल बिहेवियर भी होता है और कुछ चीज़ें नॉर्मली बच्चों के साथ जुड़ी होती हैं, वो प्रॉब्लम नहीं होती, कोई बीमारी के लक्षण नहीं होते हैं। यानी कि ऐसी कंडीशन में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही बार बार डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। लेकिन आप अनजाने में परेशान होते हैं और डॉक्टर के पास बार बार चक्कर लगाते हैं। हालांकि जो पीडियाट्रिशियंस हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, वो आपको सही जानकारी दे करके आपको समझा देते हैं, लेकिन आप जब गलत जगह से सलाह ले लेते हैं तो आपको कई बार गलत चीज़ों का सामना भी करना पड़ सकता है और आप बीमारी को बढ़ा, जो बीमारी है ही नहीं उसके लिए आप परेशान होकर के गलत सलत इलाज आप लेना शुरू कर देते हैं। जैसे कि बच्चे का बार बार दूध पलटना या बच्चे के nabhi फूल जाना, या बच्चे जो फीमेल बेबीज़ होते हैं, गर्ल बेबी है, शुरुआत के चार पाँच दिनों, पैदाइश के चार पाँच दिन के बाद बच्चे के पेशाब के रास्ते खून आना या फिर बच्चे का बार बार पोटी करना, तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नॉर्मल बिहेवियर होता है न्यूबॉर्न बेबीज़ का। या फिर जो बच्चे का जो ब्रेस्ट नोड्यूल्स हैं, निप्पल हैं, वो उनका फूल जाना, तो वो क्यों होता है और कैसे ठीक होता है ये भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पूरा देखेगा, आपको बहुत ही काम की जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ भी सकते हैं, मैं आपको आपके प्रश्नों का भी जवाब दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, सारी प्रॉब्लम बच्चे में क्यों होती हैं और इनके क्या उपाय हैं। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बच्चे दूध क्यों पलटते हैं। देखिए, जब भी आप न्यूबॉर्न बेबीज को दूध पिलाते हैं तो दूध पिलाने के बाद आपको उनको कंधे से लगा करके डकार दिलानी होती है, यानी कि थपकी देनी होती है। कई बार आपको बच्चे को कंधे पे लेने में आपको डर लगता है कि बच्चा गिर ना जाए, लुढ़क ना जाए। न्यूबॉर्न न्यूबॉर्न बेबी काफ़ी नाजुक होते हैं और नए नए जो माता पिता होते हैं कई बार वो घबरा जाते हैं ऐसे लेने में। तो बच्चों को आप इस तरह भी ले सकते हैं गोद में, और इस तरह से हाथ में आप बच्चे को लिटा करके उसकी कमर पे इस तरह भी हाथ मार सकते हैं। कम से कम आप पाँच मिनट ये काम जरूर करिए हर बार दूध पिलाने के बाद। थपकी दिलाएंगे आप बच्चे को, डकार आएगी और दूध जो है आराम से पेट में नीचे सरक जाएगा, बच्चा दूध नहीं पलटेगा। तो ये सावधानी आपको रखनी है। कई बार आप जल्दबाजी में थपकी देते हैं और पूरा समय नहीं देते और फिर बोलते हैं कि दूध बच्चे ने पलट दिया। देखिए, घड़ी देख करके आप पाँच मिनट कम से कम बच्चे को थपकी दे दिया करें, बिल्कुल अंदाजे से नहीं, घड़ी देख करके। घड़ी में देख लीजिए कितना टाइम हुआ है, पाँच मिनट आप थपकी दे करके तभी बच्चे को लिटाएंगे तो बच्चा दूध नहीं पलटेगा। अब बात करते हैं कि जो कई बार बच्चे के पेशाब में से जो खून आने लगता है, जो फीमेल बेबी होते हैं, जो लड़कियां होती हैं, पैदाइश के चार पाँच दिन बाद पेशाब के रास्ते कई बार नोटिस किया जाता है कि हल्की एक दो बूंद खून की उसमें नजर आती है। हालांकि सब में नहीं होता, कुछ बच्चों में होता है, फीमेल्स में, कुछ में, सब में नहीं होता है। तो वो होता है मदर के जो हार्मोन्स हैं उसके विड्रॉल इफेक्ट की वजह से। जब बच्चा पेट में होता है तो जो जो माँ के हार्मोन्स हैं वो बच्चे के शरीर के ऊपर भी अपना असर रखते हैं, और जब बच्चा पैदा हो जाता है शरीर से माँ का संपर्क उसका कट जाता है और वो पैदा होने के बाद बच्चा शरीर के बाहर होता है, तो वो जो हार्मोन्स मदर का जो इफेक्ट रहता है वो चार पाँच दिन तक रहता है। उसके बाद वो जब उसका इफेक्ट खत्म होता है तो विड्रॉल ब्लीडिंग जो है बच्चे में होने लगती है, जिस तरह की लेडीज में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है बिल्कुल उसी तरीके से। तो वो हल्का स्पॉटिंग होता है, एक दो बूंद आपको उसमें ब्लड की नजर आ सकती है और वो एक दो दिन में अपने आप ही ठीक हो जाती है, उसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन अगर हैवी ब्लीडिंग होती है, बहुत ज़्यादा खून आता है, तो आपको बच्चे के डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। और एक आध बूंद अगर टपकती है, एक आध बूंद की आपको स्पॉटिंग नजर आती है, तो उसके लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। चलिए अब बात करते हैं बच्चे के ब्रेस्ट नोड्यूल्स के बारे में। कई बार जो बच्चे पैदाइश के बाद जो उनके निप्पल होते हैं वो फूल जाते हैं, ठीक है, तो उसमें भी कई बार जो आप घरेलू नुस्खे अपना लेते हैं, कई बार उनको दबा देते हैं, आप वो ऐसा कुछ नहीं करिए प्लीज़। ऐसा करने से आप बच्चे का आप नुकसान ही कर सकते हैं। देखिए, जो ब्रेस्ट नोड्यूल्स बच्चे के फूल जाते हैं, जो निप्पल हैं वो मोटे हो जाते हैं पैदाइश के बाद, वो एक डेढ़ महीने तक भी रह सकते हैं, उसके बाद वो धीरे धीरे अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। ये भी माँ के जो हार्मोन्स होते हैं उसी का इफेक्ट बच्चे के शरीर पर आ जाता है और उसी वजह से बच्चे के जो निप्पल हैं वो बड़े हो जाते हैं। लेकिन अगर उसमें से मवाद चलती है, खून आता है या उसमें किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया है, तब आपको डॉक्टर से मिल करके उसका इलाज करा लेना चाहिए। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि एक से डेढ़ महीने के अंदर वो अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। बस आपको सावधानी रखनी है, उनको छेड़खानी उसके साथ नहीं करनी, छेड़ना नहीं है, दबाना नहीं है उनको। जितना आप उनके साथ टच नहीं करेंगे उसमें इन्फेक्शन होने का खतरा उतना ही कम रहेगा। तो ये आपको सावधानी विशेष तौर पर रखनी है। अब बात करते हैं कि बच्चा बार बार लैट्रिन करता है। बहुत सारे पेरेंट्स कंप्लेन करते हैं कि जब बच्चा जैसे ही दूध पीता है तुरंत ही बच्चा पोटी कर देता है, कहीं ये कोई बीमारी तो नहीं है, प्रॉब्लम तो नहीं है। देखिए, ये एक नॉर्मल फिनोमिना होता है, इसको हम गैस्ट्रोकोलिक रिफ्लेक्स बोलते हैं, ठीक है। बच्चे का जब बच्चा दूध पीता है तो एक पेरिस्टालसिस मूवमेंट होती है एलिमेंट्री ट्रैक में। जब दूध अंदर बच्चे के स्टमक में जाता है तो उसमें एक वेव बनती है, पेरिस्टालसिस बनती है, तो उसकी जो है जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट है वो बिल्कुल एंड तक जाती है। तो जो कोलोन में जो वेस्ट मटेरियल होता है तो वो कई बार बच्चे उसको स्टूल के फॉर्म में पास कर देते हैं। ये एक नॉर्मल फिनोमिना है, इसके लिए आप परेशान ना हो। बच्चा दूध पीता है और दूध पीते पीते थोड़ी सी पोटी एक दो चम्मच के बराबर पाँच पाँच दस एम एल के करीब कर देता है, तो ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसके लिए आप परेशान ना हो। लेकिन अगर बच्चा बहुत ज़्यादा पानी से लैटरिन करता है बार बार तो वो एक अलग समस्या हो सकती है, उसके लिए आप डॉक्टर से मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं, बच्चा रोता है पेशाब करते वक्त या पोटी करते वक्त रोता है। बहुत सारे पेरेंट्स बोलते हैं कि जब भी पेशाब करता है बच्चा बहुत तेजी से रोता है। देखिए, मैं कहना चाहता हूँ कि ये एकदम ही नॉर्मल बिहेवियर है। बच्चा पेशाब करने से पहले ब्लेडर उसको फुल जब फील होता है तो बच्चा ब्लेडर के फुलनेस की वजह से थोड़ा अनकंफर्ट फील करता है, तो इसलिए वो रोता है। फिर उसके बाद बच्चा पेशाब करता है तो डायपर गीले हो जाते हैं, फिर बच्चा गीला हो जाता है, इस वजह से रोता है। तो ये नॉर्मल चीज़ है, इसके लिए कोई मेडिकेशन की या डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं होती। बच्चा पेशाब करते हुए और सुसु पोटी करते करने से पहले भी और करने के बाद भी रोता है, ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसको आप नॉर्मली ही लीजिए। कई बार क्या होता है कि जो न्यूबॉर्न बेबीज होते हैं उनकी जो नाभि होती है वो फूल जाती है और जब बच्चा रोता है या चिल्लाता है तो उस समय वो और ज़्यादा फूल करके मोटी हो जाती है। जब बच्चा नॉर्मल होता है तो वो नॉर्मल हो जाती है, यानी कि स्किन उसकी नॉर्मल दिखाई देती है। आप कई बार उसको फोड़ा समझ करके कई तरह से इस पे दवाइयाँ लगाते हैं, मरहम या ट्यूब लगाते हैं, ऐसा आप करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। कई बार इसके ऊपर कुछ बांध देते हैं, गांव देहात के बहुत सारे पेशेंट मैंने देखे हैं जो आते हैं उसके ऊपर कुछ चिपका देते हैं टेप से और बांध देते हैं। देखिए, ये सब चीज़ों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। इसको umbilical hernia बोलते हैं। जो पेट की जो मांसपेशियां हैं, एब्डोमिनल मसल्स हैं, उसके कमजोरी की वजह से कुछ बच्चों में हो जाता है और ये साल भर के अंदर अंदर अपने आप ही ठीक हो जाने वाली कंडीशन होती है। इसके लिए आप बिल्कुल भी ना घबराएं और अगर लगता है कि इसमें कुछ ज़्यादा समस्या है, कुछ ज़्यादा ही सूजन आ रही है, तब आप जो बच्चों के डॉक्टर हैं, पीडियाट्रिशियंस हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, उनसे मिलकर के एक बार चेकअप करवा सकते हैं। एक बात आती है कॉन्स्टिपेशन की। बहुत सारे पेरेंट्स बोलते हैं कि बच्चा दो तीन दिन में टॉयलेट करता है, लैटरिन करता है। देखिए, जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनके साथ ये एक नॉर्मल बिहेवियर है। कई बार बच्चे दिन भर में छः सात बार भी लैटरिन कर सकते हैं और कई बार क्या होता है कि बच्चे दो तीन दिन में एक बार लैटरिन करते हैं। तो दोनों ही चीज़ें बच्चे के साथ नॉर्मल हैं, इसको आप नॉर्मल की तरह से ही लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर बच्चा तीन चार दिन हो गया लैटरिन नहीं करा, उसका पेट फूल जाता है, उसको गैस बनती है, अनकंफर्ट होकर के बच्चा रोता है, या बच्चा जो लैटरिन करता है वो बिल्कुल ही हार्ड स्टूल करता है बिल्कुल, और तो प्रॉब्लम की बात हो सकती है, तब आप डॉक्टर से मिल सकते हैं। लेकिन बच्चा दो तीन दिन में लैटरिन करता है और वो नॉर्मल कंसिस्टेंसी की करता है तो ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसके लिए आप परेशान ना हो। तो उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आप कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऐसी काम की जानकारी आपको आगे भी मिलती रहेगी। धन्यवाद।